Hey guys, welcome to Abhinia auto vlogs. आज हम लोग बात करने वाले हैं ऑल न्यू TOYOTA FORTUNER 2020 जो कि थाईलैंड के अंदर अनवील हो चुकी है 4 जून 2020 को। टोटली दो ट्रिम्स के अंदर लॉन्च हुई है, बेस एंड Legender. जो इसका बेस है वो आउटगोइंग मॉडल जैसा ही कुछ दिखता है और Legender जो है वो एक नया वेरिएंट लॉन्च किया गया है। सो आज इस वीडियो के अंदर हम कंपैरिजन करने वाले हैं TOYOTA FORTUNER बेस और TOYOTA FORTUNER LEGENDER को। सो गाइस, अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को आप अभी सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि डेली मैं आप लोगों के साथ कार से related news, reviews, walk around videos upload करता रहता हूँ। वहीं आज इस वीडियो के अंदर मैं आपको इसके Interior का एक चार्ट दिखाने वाला हूँ, जो आप देखकर समझ पाएंगे कि बेस के अंदर आपको क्या फीचर मिलता है और Legender के अंदर आपको क्या फीचर मिलता है। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं इसके आउटलुक की। सो अगर आप आउटलुक देखेंगे बेस वेरिएंट का तो वो आपको आउटगोइंग मॉडल जैसा ही कुछ दिख रहा है, बट इसके अंदर कुछ कॉस्मेटिक ट्वीट्स किए गए हैं जो कि आपको इसकी फ्रंट ग्रिल में देखने के लिए मिलेंगे, जो कि थोड़ी सी पहले से लार्ज कर दी गई है और उसके अंदर आपको मैश सॉर्ट ऑफ design देखने के लिए मिल रहा है, जो कि काफ़ी ज़्यादा अपीलिंग लग रहा है। वहीं जो Toyota का लोगो है वो थोड़ा सा बोल्ड कर दिया गया है और वहाँ पर आपको जो क्रोम एलिमेंट्स हैं वो भी आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल रहे हैं। वहीं जो इसके हेडलाइट्स हैं वो पहले से ज़्यादा आपको स्लीकर देखने के लिए मिल रही हैं और उसी के अंदर आपको एलईडी प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स भी मिल रहे हैं और एलईडी डीआरएल का भी आपको इसके अंदर लुक देखने के लिए मिल रहा है, जो कि डीआरएल पहले से और भी ज़्यादा फैसिनेटिंग लुक के अंदर इसके अंदर इंस्टॉल की गई है। वहीं नीचे आपको मिलते हैं सिल्वर स्किड प्लेट, जो कि इसके चिन में प्लेस्ड ऑन की गई है, पहले से और भी ज़्यादा मस्कुलर लग रही है कार। वहीं जो इसके एयर डैम है उनको थोड़ा सा कम कर दिया गया है और जो इसकी फॉग लैम्प की आप हाउसिंग देख रहे हैं उनको भी चेंज कर दिया गया है। बम्पर है वो इसका पहले से रिवाइज कर दिया गया और काफ़ी ज़्यादा अपीलिंग लग रहा है। बट वहीं अगर हम बात करते हैं टॉप वेरिएंट Legender की, तो वो काफ़ी ज़्यादा आपको मस्कुलर लगेगा और स्पोर्टियर भी देखने के लिए मिल रहा है, क्योंकि ये Lexus type sort of design आपको इसके फ्रंट में देखने के लिए मिल रहा है, जो काफ़ी ज़्यादा अपीलिंग लग रहा है। अगर आप इसकी हेडलाइट्स देख रहे हैं तो वहाँ पर आपको जो हेडलाइट है वो काफ़ी ज़्यादा स्लीकर मिल रही है और यूनिक सॉर्ट ऑफ design इसके एलईडी डीआरएल्स को यहाँ पर दिया गया है। जो ग्रिल्स हैं उनको ऊपर वाली ग्रिल को स्मॉल कर दिया गया है और जो नीचे एयर डैम है वो आपको काफ़ी ज़्यादा लार्ज मिल जाता है। और नीचे आपको सिल्वर फॉक्स स्किड प्लेट भी अवेलेबल हो रही है और इसका जो लुक है वो काफ़ी ज़्यादा आपको स्पोर्टियर भी देखने के लिए मिल रहा है। वहीं नीचे आपको जो टर्न इंडिकेटर्स हैं उनके एक यूनिक सॉर्ट ऑफ design भी यहाँ पर आपको अवेलेबल मिल जाता है। ग्रिल्स आपको थोड़ा वर्टिकल टाइप में देखने के लिए यहाँ पर मिल रही है। वहीं अगर साइड लुक की बात करूं तो बेस वेरिएंट के अंदर जो कि आउटगोइंग मॉडल जैसा ही दिखता है उसके अंदर साइड लुक में आपको कोई भी चेंजेस देखने के लिए नहीं मिलेंगे। सिर्फ इसके अलॉय व्हील्स को चेंज किया गया है जो कि 18 इंचेस के रहने वाले हैं और यूनिक design आपको अलॉय व्हील्स का मिल जाएगा। और साइड में जो फुटस्टेप्स हैं वो सिल्वर कलर में आपको यहाँ पर मिल जाते हैं।
बट अगर मैं Legender वेरिएंट की बात करूं तो साइड लुक में आपको उसके 20 इंचेस के डायमंड कट अलॉय व्हील्स मिल रहे हैं, जो कि काफ़ी ज़्यादा यूनिक है और कार को एक स्पोर्टर लुक दे रहे हैं। और इसकी जो साइड फुट स्टेप है वो आपको ब्लैक कलर के अंदर देखने के लिए मिल रही है। वहीं अगर हम बात करते हैं इसके बैक लुक की, बेस वेरिएंट की, तो वहाँ पर आपको एज सच कोई भी चेंजेस देखने के लिए नहीं मिलेंगे। सेम आपको बम्पर पहले वाले मिल रहा है। हेडलाइट टेल लाइट्स भी इसकी सेम है, बट बट टेल लाइट्स के अंदर जो इसका design है एलईडी का, वो आपको काफ़ी यूनिक मिल रहा है और काफ़ी ज़्यादा कार को एक यूनिक लुक दे रहा है। वहीं इसका जो Legender वेरिएंट है उसके अंदर आपको चेंजेस देखने के लिए मिलेंगे इसके टेल लैम्प्स में, और टेल लैम्प्स को कनेक्ट करता हुआ जो बार है वो आपको ब्लैक मैटन फिनिश के अंदर मिल रहा है। और जो इसका बम्पर है Legender वेरिएंट का रियर वाला, वो फ्रंट बम्पर को सिमिलर रखने के लिए ही सेम आपको सॉर्ट ऑफ design पीछे भी देखने के लिए मिल जाता है। Legender वेरिएंट के अंदर आपको डुअल टोन ऑप्शंस भी अवेलेबल हो जाएंगे, जो कि आपको बेस वेरिएंट के अंदर अवेलेबल नहीं मिलने। वहीं हम बात कर लेते हैं Interior की। मैंने एक चार्ट बनाया आप लोगों के लिए, जिससे मैं आपको समझा सकता हूँ कि Legender में क्या मिलता है और FORTUNER STANDARD के अंदर आपको क्या मिल जाता है। आप देख सकते हो जो फर्स्ट पॉइंट है वो कैबिन जो है, कैबिन लेआउट दोनों ही कार का सेम रहने वाला है, बट जो डार्कर थीम है उसका यूज़ किया गया आउटगोइंग मॉडल से। सो आपको इस बार डार्कर थीम मिलेगी दोनों ही कार के अंदर। प्रीमियम प्रीमियम लेदर अपहोल्स्ट्री दोनों ही कार के अंदर आपको देखने के लिए मिल जाएगी। एट इंचेस का touch screen infotainment system with Apple CarPlay आपको स्टैंडर्ड के अंदर देखने के लिए मिल जाएगा, जो कि पहले एप्पल कारप्ले नहीं आता था। बट FORTUNER अगर आप Legender की बात करते हैं तो वहाँ पर आपको नाइन इंचेस का इंफोटेनमेंट डिस्प्ले मिलेगा जो सपोर्ट करता है एप्पल कारप्ले। वहीं जो वायरलेस चार्जिंग है वो आपको देखने के लिए मिल जाएगी दोनों ही कार्स के अंदर। एम्बिएंट लाइटिंग जो है वो आपको स्टैंडर्ड के अंदर नहीं मिलेगी, वो आपको Legender के अंदर देखने के लिए मिल जाएगी। Coloured instrument cluster with 4.2 inch MID आपको दोनों ही कार के अंदर अवेलेबल मिलने वाली है। Kick to open feature power tailgate का, जिससे हम जो इसके टेल गेट ओपन करने के लिए अगर नीचे पैर करते हैं तो टेल गेट ओपन हो जाता है, वो दोनों ही कार के अंदर आपको फीचर अवेलेबल मिल जाएगा। Nine speaker JBL sound system आपको स्टैंडर्ड के अंदर नहीं मिलेगा, वो आपको Legender के अंदर मिलेगा। डुअल टोन सीट्स का ऑप्शन स्टैंडर्ड के अंदर नहीं मिलेगा, वो Legender के अंदर मिलेगा। क्रूज कंट्रोल आपको दोनों ही कार के अंदर अवेलेबल मिलेगा। पैडल शिफ्टर्स भी दोनों ही कार के अंदर अवेलेबल मिलेंगे। रियर यूएसबी पोर्ट्स भी आपको दोनों ही कार के अंदर स्टैंडर्ड मिल जाएंगे। डुअल टोन क्लाइमेट कंट्रोल भी दोनों ही कार के अंदर मिलेगा। 360 डिग्री व्यू जो कैमरा है वो आपको स्टैंडर्ड के अंदर अवेलेबल नहीं होगा, वो Legender के अंदर ही मिलेगा। वहीं जो इसका इलेक्ट्रोक्रॉनिक आईआरवीएम है वो भी दोनों कार में मिलेगा और जो इसकी एट वे पावर्ड सीट्स हैं वो भी आपको दोनों ही कार्स के अंदर मिल जाएंगी। One touch folding middle row seats भी दोनों ही कार के अंदर अवेलेबल है और टोयोटा की टी कनेक्ट कनेक्टिविटी भी दोनों ही कार्स के अंदर आपको अवेलेबल मिल जाएंगी। वहीं जो ड्राइविंग मोड्स हैं वो आपको Legender के अंदर अवेलेबल मिलेंगे, वो आपको स्टैंडर्ड के अंदर अवेलेबल नहीं मिलेंगे। वहीं अब बात कर लेते हैं इसके सेफ्टी फीचर्स की। तो सेफ्टी फीचर्स के अंदर आपको seven airbags, rear parking sensors, hill assist, vehicle stability, vehicle stability control, ISOFIX, ABS plus EBD plus brake assist, high speed warning alert, speed sensing door lock, traction control, all disc brakes आपको दोनों ही कार्स के अंदर स्टैंडर्ड मिलेंगे। बट अगर Legender वेरिएंट के अंदर मैं जो नेक्स्ट और फीचर्स आपको ऐड ऑन मिलेंगे वो है pre collision braking, lane departure assist, radar based cruise control. ये जो तीन फीचर्स हैं थाईलैंड के अंदर आपको Legender के अंदर अवेलेबल मिल रहे हैं, बट इंडिया के अंदर आपको ये अवेलेबल नहीं मिलने वाले हैं। वहीं अगर मैं बात करूं इसके इंजन स्पेसिफिकेशंस की तो इंडिया के अंदर 2.8 लीटर डीजल जो प्रोड्यूस करता है 204 BHP and 500 NM torque, ये आपको अवेलेबल मिलेगा 6 speed manual and 6 speed AT with paddle shifters के साथ। वहीं 2.7 लीटर का पेट्रोल इंजन जो प्रोड्यूस करता है 164 BHP and 245 NM का टॉर्क, ये आपको इंडिया के अंदर पेट्रोल यूनिट के साथ अवेलेबल होने वाला है। वहीं अगर मैं बात करूं इसके प्राइसिंग की तो प्राइसिंग अप्रॉक्सीमेटली आपको 29 lakhs to 35 lakhs ex showroom price दोनों ही कार्स की देखने के लिए मिल जाएगी। Means in this price tag आपको दोनों ही कार्स अवेलेबल हो जाएंगी। सो गाइस ये थी कुछ comparison video about all new Toyota Fortuner 2020 and Fortuner Legender 2020। आपको वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। बाकी जो इसकी लॉन्च डेट रहने वाली है वो अर्ली 2021 इंडिया के अंदर रहने वाली है। सो गाइस वीडियो पसंद आई तो लाइक करना, शेयर ज़रूर करना, बाकी कमेंट करके मुझे बताना कि आपको वीडियो कैसी लगी। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, be safe, bye bye.